Hello everyone, welcome to foundation classes. My name is Amit. चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है intelligence, यानी कि आपकी बुद्धि, कि आप कितने intelligent हैं। ये हमारा सीडीपी से रिलेटेड टॉपिक है। मैंने आपको बताया था कि हमारे कुछ टॉपिक बचे हुए हैं, ठीक है, तो हम इनको पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं। intelligence टॉपिक एक लेंथी टॉपिक है, इसलिए मैंने इसको पार्ट्स में डिवाइड किया है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। intelligence की कोई एक फिक्स डेफिनेशन नहीं होती है। देखिए, आप एक चीज़ को समझिए, आप अपने लोकल एग्जाम्पल से, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से सोचिए। हम डेफिनेशन है ना जो intelligence की, वो अलग-अलग खुद से ही बना देते हैं। जैसे देखिए भाई, आपको कोई बच्चा खेल में ज़्यादा अच्छा दिखा तो आप बोलोगे अरे खेल में है ना ये बच्चा intelligent है, बोल देते हैं ना आप लोग। अगर कोई आपको पढ़ाई में अच्छा लगा तो आप बोल देते हैं कि हाँ ये बच्चा पढ़ाई में intelligent है, ठीक है। हो सकता है वो बाकी सब्जेक्ट में अच्छा ना हो, अगर वो रीजनिंग में अच्छा है तो आप बोलेंगे यह बच्चा है ना रीजनिंग में intelligent है, बाकी सब्जेक्ट में नहीं है। यानी कि हम खुद अपनी डेफिनेशन बना रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए intelligence है ना, उसकी कोई भी एक फिक्स डेफिनेशन नहीं है, इस चीज़ को आप याद रखना। आगे चलते हैं। intelligence यानी कि बुद्धि एक सामान्य शब्द है जिसका प्रयोग हम प्रतिदिन बोलचाल की भाषा में करते हैं। जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है, ये हमारी क्या है, हमारी एक लोकल लैंग्वेज है, हम नॉर्मल जो हमारी बोलचाल की भाषा है उसी में तो बोल देते हैं ना हम, जो मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिए हैं, ठीक है। आगे चलिए, तेजी से सीखने या समझने को, अच्छा स्मरण को, यानी कि आपकी मेमोरी अच्छी है या फिर आप अच्छा लॉजिकली सोच पाते हैं, तार्किक चिंतन कर पाते हैं, तो ये सारे गुण किसके अंदर आते हैं, आपकी intelligence के अंदर आते हैं, ठीक है। इन सबको हम क्या कहते हैं, intelligence यानी कि बुद्धि कहते हैं। आगे देखते हैं, हर मनोवैज्ञानिक ने अपने अपने अनुसार intelligence की क्या दी है, डेफिनेशन दी है। अब हम उन डेफिनेशंस को देखेंगे। देखिए आप, जो व्यक्ति जितनी जल्दी वातावरण के साथ समायोजन कर लेता है ना, उसे उतनी ही तीव्र बुद्धि का समझा जाता है। एक साइकोलॉजिस्ट ने ये बोला है। आगे देखिए, अगर आप तेजी से सीखते हैं तो भी आप बुद्धिमान हैं, अगर आपका iq स्कोर अच्छा है तो भी क्या है, आप बुद्धिमान हैं, आप intelligent हैं। अगर आप लॉजिकली सोच पाते हैं, जैसे कि मैंने पहले बताया था, तो भी आप क्या है, बुद्धिमान है, यानी कि intelligent है। आगे देखिए, जब अच्छे से समझ नहीं पाया कोई तो जाकर intelligence पर क्या हुई, research स्टार्ट हुई, ठीक है। यानी कि जब किसी को भी अच्छे से समझ में नहीं आया ना कि एक्चुअल में intelligence है क्या, तब जाकर intelligence के ऊपर research स्टार्ट हुई, ठीक है। तो आगे बात करते हैं, जो आपका फर्स्ट intelligence टेस्ट है वो किसने दिया था, 1905 में दिया था। और किसने दिया था, अल्फ्रेड बिने ने दिया था, ठीक है। और ये कहाँ के थे, ये थे आपके फ्रांस से। आप यहाँ पर फोटो देख सकते हैं, ये हैं आपके अल्फ्रेड बिने, ठीक है। और ये हैं आपके थियोडोर साइमन, ठीक है। दोनों के आप इमेज देख सकते हैं यहाँ पर। तो जो आपका फर्स्ट intelligence टेस्ट था ना, वो 1905 में दिया था और अल्फ्रेड बिने ने दिया था। ये आपके फैक्चुअल क्वेश्चन है, इनको आप याद रखना, ठीक है। और यह जो टेस्ट दिया था ये 3 से 13 साल के जो बच्चे हैं ना, उनके लिए दिया गया था, ठीक है। और इसके बाद यानी कि इस टेस्ट के जस्ट बाद आया था आपका कंसेप्ट ऑफ मेंटल एज, ठीक है, यानी कि एम ए। आप शॉर्टकट में इसको क्या लिखेंगे, एम ए, मेंटल एज, ठीक है। और कंसेप्ट ऑफ मेंटल एज किसने दिया था, 1908 में दिया था। किसने? एल्फ्रेड बिने ही थे और साथ में थे थियोडोर साइमन, ठीक है। इन दोनों ने मिलकर दिया था मेंटल एज का कंसेप्ट। तो 1905 में आया था आपका फर्स्ट इंटेलिजेंस टेस्ट, देन उसके बाद आपका मेंटल एज का कंसेप्ट आया और किसने दिया था? 1908 के अंदर दिया था एल्फ्रेड बिने ने और थियोडोर साइमन ने। आगे बात करते हैं, मेंटल एज से मतलब है कि बच्चे की जो एक्चुअल एज है ना, उसके कंपैरिजन में वह कितना ज़्यादा और कितना कम सोच पाता है, यह कहलाती है बच्चे की मेंटल एज। यानी कि देखिए, मेंटल एज का मतलब ये है कि आपका जो बच्चा है ना, वो है एक्चुअल में 10 साल का, लेकिन वो सोच पा रहा है एक 12 साल के बच्चे की तरह। तो यानी कि उसका जो मेंटल लेवल है ना, वो क्या हो गया, हाई हो गया ना, वो एक 12 साल के बच्चे की तरह सोच पा रहा है, जबकि एक्चुअल में एज उसकी कितनी है, 10 साल। तो हाई लेवल का हो गया ना बच्चा, तो इसको बोलते हैं मेंटल एज। यानी कि मेंटल एज का मतलब है कि बच्चे की जो एक्चुअल एज है ना, उसके कंपेरिजन में वह कितना ज़्यादा और कितना कम सोच पाता है, यह कहलाती है आपकी मेंटल एज। आप समझ गए होंगे, ठीक है। आगे देखिए, यानी कि जो आपका ब्रेन है वो कितना डेवलप है, आप कितना अच्छा सोच पाते हैं, ठीक है, यह आती है आपकी मेंटल एज के अंदर। आगे देखिए, मेंटल एज के फॉर्मूला का प्रयोग करके बाद में क्या निकाला गया, आपका आईक्यू फॉर्मूला निकाला गया, ठीक है। मेंटल एज के फॉर्मूला का यूज करके, का प्रयोग करके बाद में क्या निकाला गया, आपका आईक्यू फॉर्मूला निकाला गया। आगे बात करते हैं, अब देखिए आईक्यू फॉर्मूला, आईक्यू फॉर्मूला का मतलब क्या होता है, पहले आप ये समझिए आईक्यू का मतलब क्या होता है। आईक्यू का मतलब होता है आपका इंटेलिजेंस क्यूसेंट, ठीक है, इंटेलिजेंस क्यूसेंट, ठीक है, आप इस चीज को याद रखना। और जो आईक्यू फॉर्मूला है, और जो आईक्यू फॉर्मूला है वो किसने दिया था, 1912 में दिया था। और किसने दिया था, विलियम स्टर्न ने, ठीक है, किसने दिया था, विलियम स्टर्न ने। और ये कहाँ के थे, ये थे आपके जर्मन, यानी कि जर्मनी के थे, ठीक है। आगे देखिए, जो आईक्यू फॉर्मूला है इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखिए मेंटल एज अपॉन में क्रोनिकल एज। जो क्रोनिकल एज है ना, इसका मतलब होता है आपकी एक्चुअल एज, ठीक है। क्रोनिकल एज का मतलब क्या है, आपकी एक्चुअल एज। यानी कि जैसे मैंने अभी एग्जांपल दिया ना, अगर जो एक बच्चा है उसकी एक्चुअल एज कितनी है, 10 साल है, लेकिन वो सोच कैसे पा रहा है, 12 साल के बच्चे की तरह। तो जो मैंने अभी एग्जाम्पल दिया था उसमें क्या थी, एक्चुअल एज थी आपकी 10, तो इसलिए मेंटल एज अपॉन में क्रोनिकल एज, तो क्रोनिकल एज को ही बोलते हैं आपकी एक्चुअल एज। इस चीज को आप याद रखना। देखिए मैंने आगे लिख भी दिया है, क्रोनिकल एज का मतलब है आपकी एक्चुअल एज। देखिए इसके बाद बात करते हैं, इसके बाद जो आपका आईक्यू फॉर्मूला है ना, वो अमेरिका के एक साइकोलॉजिस्ट हुए हैं जिनका नाम है लुइस टर्मन, ठीक है, लुइस टर्मन। इन्होंने इस जो आईक्यू फॉर्मूला है इसको रिवाइज किया। आगे देखते हैं, आगे बात करते हैं आपके रिवाइज्ड फॉर्मूला की। तो देखिए जो आपका रिवाइज्ड फॉर्मूला है वो किसने दिया, 1916 में दिया था। और किसने दिया था, लुइस टर्मन ने दिया था, ठीक है। आप इस चीज़ को याद रखना, जो आपका रिवाइज्ड और जो लास्ट फॉर्मूला था ना आईक्यू का, जो बेस्ट फॉर्मूला था वो किसने दिया था, 1916 में दिया था और लेविस टर्मन ने दिया था, ठीक है। तो अब फॉर्मूला क्या हुआ देखिए आप, मेंटल एज अपॉन में क्रोनिकल एज इंटू में 100, यानी कि सिर्फ और सिर्फ एक 100 को और इंक्लूड कर दिया गया। मेंटल एज आपकी सेम है, क्रोनिकल एज आपकी सेम है और मल्टीप्लाई में 100, ठीक है। आप समझ गए होंगे। क्रोनिकल एज का मतलब मैं आपको बता चुका हूं, यानी कि आपकी एक्चुअल एज, ठीक है। आगे देखिए, इस फॉर्मूला के बेस पर कुछ कंक्लूजन निकाले गए, यानी कि कुछ निष्कर्ष निकाले गए। देखिए उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात की गई, अगर बच्चे की M A equal to C A है, यानी कि उस बच्चे की mental age equal to chronicle age है, यानी कि दोनों एज अगर बच्चे की सेम है तो क्या होगा। तो देखिए फॉर्मूला के अंदर पुट कीजिए आप, I Q equal to one upon में one multiply by hundred. One upon one क्यों माना? क्योंकि आपकी मेंटल एज और आपकी जो क्रोनिकल एज है वो दोनों क्या है, सेम है, रेशियो सेम है, इसलिए हमने इनको इसलिए हमने इनको वन अपॉन वन लिया, ठीक है। और इक्वल टू क्या आया आपका, हंड्रेड। तो इससे पता चलता है कि जो बच्चे की जितनी एज है ना, बच्चा उतना ही सोच पाता है। तो यहाँ पर जो एवरेज आईक्यू स्कोर है ना, उसको हंड्रेड माना गया है। इस चीज़ को आप याद रखना, जो एवरेज आईक्यू स्कोर है उसको क्या माना गया है, हंड्रेड, एवरेज आईक्यू स्कोर, ठीक है। आगे बात करते हैं। उसके बाद बात आई, अगर बच्चे का M A greater than C A है, यानी कि जो बच्चे की मेंटल एज है ना वो ग्रेटर देन है किससे, क्रोनिकल एज से, एक्चुअल एज से। तो देखिए यानी कि बच्चे की मेंटल एज उसके क्रोनिकल एज से क्या है, ज़्यादा है। जैसे मान लीजिए आप बच्चे की जो मेंटल एज है वो हमने मान ली फोर्टीन, चौदह मान ली, और जो सी ए है यानी कि क्रोनिकल एज है वो हमने दस मान ली। तो अब आप बताइए आई क्यू क्या होगा, फॉर्मूला के अंदर पुट कीजिए आप, I Q equal to fourteen upon में टेन मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, आपने कट किया और आपका आया वन फोर्टी, ठीक है, यानी कि एक सौ चालीस। तो यानी कि जितने बच्चे की आयु है ना, बच्चा उससे कहीं ज़्यादा सोच पा रहा है, अबाउ एवरेज है। एवरेज का माना हमने क्या माना था, हंड्रेड माना था ना, तो हंड्रेड से ऊपर है ये, तो यानी कि बच्चा क्या कर रहा है, अबाउ एवरेज सोच पा रहा है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। आगे चलते हैं थर्ड नंबर पर देखिए, जो बच्चे की मेंटल एज है ना वो लेस देन है क्रोनिकल एज, यानी कि बच्चे का मेंटल एज ज़्यादा है और बच्चे की क्रोनिकल एज यानी कि एक्चुअल एज क्या है, कम है। जैसे देखिए, जैसे आपने मान लिया जो मेंटल एज है ना वो नाइन है, ठीक है, और जो क्रोनिकल एज है वो क्या है, टेन है। तो आप फिर से आईक्यू के अंदर पुट कीजिए, जब आप वैल्यू पुट करेंगे ना तो आपका आएगा नाइन्टी। तो यहाँ पर क्या हुआ, नॉर्मल सी बात है, बिलो एवरेज आ गए ना, यानी कि हमने एवरेज क्या माना था, हंड्रेड माना था। जो एवरेज आईक्यू स्कोर था वो हमने क्या माना था, हंड्रेड माना था ना। एवरेज आईक्यू स्कोर हमने क्या माना था, हंड्रेड माना था, लेकिन यहाँ पर हमारा कितना आया है, नाइन्टी आया है, यानी कि हंड्रेड से कम आया है। तो यानी कि बच्चा जो है ना, जितनी उसकी एज है उससे कम सोच पा रहा है बच्चा, ठीक है, बिलो एवरेज है, ठीक है। आप इस चीज को समझ गए होंगे। आगे देखते हैं, अब बात करते हैं फैक्टर अफेक्टिंग आईक्यू स्कोर, यानी कि वो कौन-कौन से फैक्टर हैं जो बच्चे के आईक्यू स्कोर है ना, बच्चे की जो intelligence है ना, उसको इफेक्ट करते हैं, ठीक है। हम उनके बारे में बात करने वाले हैं। तो देखिए, यानी कि वे फैक्टर जो बच्चे के आईक्यू स्कोर को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं, ठीक है। बच्चे के आईक्यू स्कोर में क्या करते हैं, चेंजमेंट करते हैं। तो बात करते हैं, देखिए सबसे पहले आपका आता है हेरिडिटी, यानी कि आपकी अनुवांशिकता, और इनके बारे में मैं आपको पहले भी अच्छे से बता चुका हूं, ठीक है। तो देखिए, हेरिडिटी का बच्चे के iq के ऊपर क्या पड़ता है, प्रभाव पड़ता है। हेरिडिटी का बच्चे के iq पर प्रभाव पड़ता है या नहीं, यह देखने के लिए जो ट्विन आइडेंटिकल बच्चे हैं ना, उन पर एक्सपेरिमेंट किया गया। यहाँ पर ट्विन आइडेंटिकल का मतलब क्या है, यानी कि दो बच्चे जो एक ही माँ से पैदा हुए हैं और जो देखने के अंदर, हाइट के अंदर, फेस के अंदर एकदम एग्जैक्ट सेम है, यानी कि जिनके बीच में डिफरेंस नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो उन दोनों बच्चों की हेरिडिटी क्या होगी, सेम होगी, सिंपल सी बात है। तो ट्विन आइडेंटिकल बच्चे लिए गए और उन पर एक्सपेरिमेंट किया गया। कैसे? उन्हें एक दूसरे से दूर अलग-अलग घर में रखकर बड़ा किया गया, ठीक है। और 10 से 15 साल बाद उन्हें रिजल्ट देखने को मिला। अब क्या रिजल्ट देखने को मिला उसके बारे में बात करते हैं। देखिए, 10 से 15 साल बाद देखा गया कि उनके iq में है ना जो कोरिलेशन है ना वो 0.75 का था। देखिए, हम मानते हैं हर वैल्यू अपने आप में क्या होती है, 1 होती है ना, तो 0.75 का मतलब क्या हो गया, 75%। आप समझ गए होंगे इस चीज को। यानी कि 10 से 15 साल बाद देखा गया कि उनके iq में जो कोरिलेशन था ना वो 0.7 था, यानी कि उनका लगभग 75% जो iq था ना वो अभी भी मैच हो रहा था, जो कि किसकी वजह से था, आपकी हेरिडिटी की वजह से था, ठीक है। यानी कि पाया गया कि चेंजमेंट तो हुआ, यानी कि हेरिडिटी प्रभाव तो डालती है, बट हम एग्जैक्ट नहीं बता सकते कि कितना डालती है, क्योंकि देखिए मैंने यहाँ पर लगभग लिखा है, तो लगभग का मतलब यह है कि आप एग्जैक्ट नहीं बता सकते आप कितना प्रभाव डालती है, लेकिन प्रभाव डालती है। और इस चीज़ के बारे में मैंने पहले भी डिस्कस किया था जब मैंने हेरिडिटी और एनवायरनमेंट टॉपिक को करवाया था, ठीक है। आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं हम एनवायरनमेंट का इफेक्ट, क्योंकि वहां पर प्रूव हो गया ना कहीं ना कहीं हेरिडिटी आपका इफेक्ट डालती है, बट हम ये नहीं बता सकते कि कितना डालती है, ठीक है। आगे देखते हैं, एनवायरनमेंट के इफेक्ट को देखने के लिए जो ये आइडेंटिकल बच्चे थे ना, इनको अलग-अलग परिवार में रखा गया और यह ध्यान दिया गया कि एक तो परिवार कैसा था, रिच था, यानी कि अमीर परिवार था, और एक परिवार लिया गया पुअर, यानी कि सोशियो इकोनॉमिक जो स्टेटस है ना उनका, उनका क्या है, लो है, यानी कि दूसरा जो परिवार है वो कैसा है कि गरीब परिवार है। आगे देखिए, बाद में देखा गया कि उनके iq में 0.25 का चेंजमेंट था, जो कि 10 से 15 साल बाद में नोटिस हुआ है। जैसे ये हेरिडिटी में हुआ था उसी तरह से 10 से 15 साल बाद नोटिस हुआ। और क्या नोटिस हुआ, देखिए, जो बच्चा रिच फैमिली में था ना उसका जो iq स्कोर है वो अच्छा है, बस नॉर्मल सी बात है, उसको क्या मिला, एक अच्छा एनवायरनमेंट मिला, वो अच्छे स्कूल्स के अंदर गया, उसने अच्छा ट्यूशन किया, उसे अच्छा खाने को मिला, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं बच्चे का क्या हुआ, डेवलपमेंट ज़्यादा अच्छे से हो पाया। तो यहाँ पर उसका iq स्कोर है ना वो ज़्यादा आया, जबकि जो पुअर फैमिली वाले बच्चे थे ना उनका iq कम था, कम था, ठीक है। यानी कि पता चला कि इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। यानी कि यहां से हमें समझ में आ गया कि हाँ एनवायरनमेंट का इफेक्ट पड़ता है, ठीक है ना। लेकिन कब पड़ता है, 10 से 15 साल बाद आपको नजर आएगा। आगे चलते हैं।
कंक्लूजन निकल कर आया कि अगर हम अपने बच्चे को 10 से 15 साल तक अच्छा एनवायरनमेंट देते हैं ना, तो बच्चे के iq स्कोर को बढ़ाया जा सकता है। यहाँ पर कहने का मतलब क्या है, अगर आप अपने फ-, बच्चे को किसी फील्ड में भेजना चाहते हैं तो आप एक काम कीजिए, बच्चे को 10 से 15 साल तक उस फील्ड के बारे में ही बताइए, उस फील्ड से रिलेटेड चीज़ें ही करवाइए, उस फील्ड में ही उसकी प्रैक्टिस करवाइए, तो आप देखेंगे कि आपका जो बच्चा है ना वो उस फील्ड के अंदर बहुत अच्छा हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर यही बात की गई है, अगर 10 से 15 साल बाद एनवायरनमेंट के कारण बच्चे के iq स्कोर में क्या हुआ, चेंजमेंट हुआ, बच्चे का iq स्कोर क्या हो गया, बढ़ गया। ठीक है, अब नोट देखिए, नोट में हमेशा बताता हूँ कि इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपसे क्वेश्चन में 1-2 साल में चेंजमेंट पूछा जाए ना, तो आप कहोगे कि कोई चेंजमेंट नहीं आएगा, आप आंसर नहीं चूज करोगे। लेकिन अगर आपसे 10 से 15 साल या इससे ज़्यादा पूछा जाता है ना, तो आप ऑप्शन हाँ का चूज करेंगे, यानी कि यह आपका सही होगा। इस चीज़ को आप याद रखना। ठीक है, आगे चलते हैं। अब बात आई कल्चर का इफेक्ट की, यानी कि जो आपकी संस्कृति है उसका इफेक्ट पड़ता है या नहीं पड़ता, आपका जो पर्यावरण है उसका इफेक्ट पड़ता है या नहीं पड़ता। यहाँ पर पर्यावरण मैंने संस्कृति को माना है, ठीक है, यानी कि आपकी जो संस्कृति जिसके अंदर आप रहते हैं। ठीक है, आगे देखिए, जब देखिए इसमें क्या किया गया, अमेरिका में एक iq टेस्ट हुआ, एक iq टेस्ट लिया गया और उसके अंदर देखा गया कि जो व्हाइट अमेरिकन थे ना, उनका जो iq स्कोर है वो ब्लैक अमेरिकन की बजाय क्या है, ज़्यादा आ रहा है, क्योंकि दोनों के कल्चर के अंदर और दोनों की लैंग्वेज में भी क्या था, डिफरेंस था। इस लैंग्वेज के डिफरेंस के कारण, इस कल्चर के डिफरेंस के कारण जो ब्लैक अमेरिकन थे ना, उनका iq स्कोर डाउन था और जो व्हाइट अमेरिकन थे उनका जो iq स्कोर है वो ज़्यादा था। ठीक है, अब देखिए लैंग्वेज डिफरेंस होने के कारण जो ब्लैक अमेरिकन थे ना, वो जो क्वेश्चंस, जो टेस्ट लिया था ना, उसमें जो क्वेश्चन दिए थे उसकी लैंग्वेज को नहीं समझ पाए। और नॉर्मल सी बात है, जब लैंग्वेज को अच्छे से नहीं समझ पाएंगे तो आंसर सही कैसे देंगे, तो उन्होंने आंसर सही नहीं दे पाए और जिससे उनका जो टेस्ट है ना वो अच्छा नहीं हो पाया और उनका जो स्कोर है वो भी अच्छा नहीं आया। ठीक है, तो इसलिए देखा गया कि आपके कल्चर का क्या पड़ता है, इफेक्ट पड़ता है आपकी किस पर, intelligence के ऊपर। ठीक है, तो यहाँ से ये बात भी प्रूव हो गई, अब भाई कल्चर का इफेक्ट भी पड़ता है। अब आगे देखते हैं, एक आपका इफेक्ट बोलते हैं जिसको बोलते हैं फ्लियन इफेक्ट। अब ये क्या होता है इसके बारे में आप देखिए, एक साइकोलॉजिस्ट हुए हैं फ्लियन, ठीक है, जेम्स फ्लियन। तो इन्होंने क्या किया, एक पर्टिकुलर ग्रुप लिया और उसका iq टेस्ट किया। अब कैसे किया उस बारे में बात करते हैं। इन्होंने किया कि 1950 में कुछ लोगों का जन्म हुआ ना, उनका तो iq स्कोर कब नापा, 1970 के अंदर। ठीक है, 1950 में जिन लोगों ने जन्म लिया था ना, उनका iq टेस्ट लिया इन्होंने 1970 के अंदर, और उसके बाद जो 1960 के अंदर जब जन्मे थे ना जो, उनका iq टेस्ट लिया 1980 के अंदर, यानी कि 20 साल के गैप से। ठीक है, और दोनों का अलग-अलग ग्राफ बनाया। तो बाद में उसने क्या देखा, देखा कि दोनों जो ग्राफ है ना उनमें थोड़ा सा चेंजमेंट है। 1980 में जिन लोगों का iq टेस्ट लिया था ना, उनका जो iq स्कोर है वो कैसा आ रहा था, ज्यादा आ रहा था। लेकिन यह फर्क कितने साल में दिखा, 20 साल के अंदर दिखा है। अब इसका मतलब क्या है, देखिए आप, इससे यह कंक्लूजन निकल कर आया कि जो आपकी नेक्स्ट जनरेशन होती है ना, वो पहले वाली जनरेशन से कहीं ज़्यादा intelligent होती है। देखिए ये चीज़ प्रूव हो गई। अगर जैसे जैसे आपकी जनरेशन आगे बढ़ेगी ना, तो नॉर्मल सी बात है वो पिछले वाले जनरेशन से कहीं ना कहीं intelligent होगी, चाहे वो टेक्नोलॉजी में हो, चाहे फिर वो माइंड में हो, चाहे वो किसी भी चीज़ में हो। जो आने वाली जनरेशन है वो पिछले वाली जनरेशन से कहीं ना कहीं क्या होगी, intelligent होगी, ठीक है। तो इन सभी फैक्टर्स का आपकी intelligence के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, ठीक है, आप इस चीज़ को याद रखना। अब देखिए, देखिए इसके बाद भी जो intelligence का टॉपिक था ना, जो इश्यू था ना, वो सोल्व नहीं हो पाया। अभी भी सब लोग अपने अपने अकॉर्डिंग क्या दे रहे थे, intelligence की थ्योरी दे रहे थे, intelligence के बारे में बात कर रहे थे, ठीक है। तो उसके बाद निकल कर आई थ्योरीज ऑफ intelligence, यानी कि intelligence के बारे में किस किस वैज्ञानिक ने अपनी अपनी थ्योरियां दी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ थ्योरियों के नाम बता रहा हूँ, हम जो बाकी की बातें हैं ना वो कल के लेक्चर में करेंगे। तो देखिए सबसे पहले है यूनिफैक्टर। यूनिफैक्टर या आप इसको वन फैक्टर थ्योरी भी बोल सकते हैं। ये किसने दी थी, एल्फ्रेड बिने ने दी थी, और इसमें इन्होंने लॉजिकल थिंकिंग के बारे में बात की थी। सिर्फ और सिर्फ किसके बारे में, लॉजिकल थिंकिंग के बारे में। इसको हम डिटेल से देखेंगे कल आपको। उसके बाद आया आपका टू फैक्टर थ्योरी। अब टू फैक्टर थ्योरी दी थी आपके चार्ल्स स्पीयरमैन ने। किसने दी थी, चार्ल्स स्पीयरमैन ने। आगे देखिए, आप इसको नेक्स्ट को बोल सकते हैं थ्री फैक्टर थ्योरी या ट्रियार्की थ्योरी, और यह दी थी आपकी स्टर्नबर्ग ने। इस चीज को आप याद रखना, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपकी आई multiple intelligence थ्योरी, और यह किसने दी थी, आपकी गार्डनर ने दी थी। इस चीज को आप 100% याद रखना। और CTET के अंदर इसी से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपकी जो multiple intelligence थ्योरी है वो किसने दी थी, आपकी howard gardner ने दी थी, ठीक है। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही था। नेक्स्ट में हम आगे का पार्ट करेंगे और इन थ्योरियों को बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में देखेंगे, ठीक है। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। THANK YOU.